एसटी एससी आरक्षण का मुद्दा हर जगह छाया हुआ है। लोगों की नाराजगी भर भर के सोशल मीडिया पर निकल रही है। इसी के बीच किरोड़ी लाल मीणा का एक पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो एससी एसटी आरक्षण के लिए अपनी बात रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन जब से सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया है, किरोड़ी लाल मीणा की चुप्पी नहीं टूटी है। वहीं दूसरी तरफ मुरारी लाल मीणा का जोश देखते ही बन रहा है। तो अब इस मुद्दे पर किरोड़ी वर्सेस मुरारी होने वाला है और क्या इंपैक्ट इसका राजस्थान की राजनीति पर पड़ने वाला है, उपचुनाव पर पड़ने वाला है, करेंगे इन तमाम मुद्दों पर चर्चा इस वीडियो में, इसलिए बने रहेगा आखिर तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं samvad भारत का, भारत के लिए। और इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. Varun sir, जिस तरीके से ये पुराना वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, किरोड़ी लाल मीणा उसमें एससी एसटी आरक्षण की बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जुडिशरी से के लिए कह रहे हैं कि वहां पर भी हमारे दलित लोगों को होना चाहिए जिससे वो लोग उनके लिए सोच सके। तो बेसिकली अब जब ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है तो मुरारी लाल मीणा तो अपनी चुप्पी तोड़ चुके हैं, वो उनका साथ और समर्थन देने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, लेकिन किरोड़ी अभी तक चुप क्यों है, ये बात समझ नहीं आ रही।
देखिए, समझना पड़ेगा हमें इस बात को कि क्या आरक्षण के मुद्दे केवल वोट भुनाने के लिए, वोटों को सेकने के लिए एक कढ़ाई के तौर पे काम कर रहे हैं, या सच में कोई चाहता भी है इन मुद्दों के जरिए जो पिछड़े हुए आदिवासी हैं, जो पिछड़े हुए दलित हैं, उनको न्याय दिलाना, उनको मुख्य धारा में लाना। ये वाकई वो बात है जो कहीं ना कहीं एक पिछड़ा हुआ दलित सोचता है, एक पिछड़ा हुआ आदिवासी सोचता है। और समझने वाली बात यह है कि ये जो प्रोपोगंडा है वो काफी वक्त से चला आ रहा है। पुराना वीडियो किरोड़ी लाल मीणा का दिखता है, नई बात पर वो कहते नहीं क्योंकि वो सत्ता में है और अभी हो सकता है कि उनका स्टेटस ही क्लियर नहीं हो रहा, वो नेगोशिएट कर रहे हैं केंद्र आला कमान से। अगर ऐसा कुछ है और वो इस वजह से इस मुद्दे पे नहीं बोल रहे तो वो एक बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे हैं उन समर्थकों में अपनी क्रेडिबिलिटी और कम कर देने में जो ऑलरेडी बीजेपी से बहुत ज्यादा गुस्सा है और ऑलरेडी वो किरोड़ी लाल मीणा को कोई पद नहीं देने की वजह से उनका गुस्सा चरम सीमा पर है। समझना पड़ेगा हमें इस बात को कि इसका फायदा मुरारी लाल मीणा लगातार उठा रहे हैं और वो धीरे-धीरे दौसा में और बड़े होते जा रहे हैं, क्योंकि पहली बात तो उनके पास पायलट का साथ है। और दूसरी बात, वो हर जगह हर मंच से लोगों को ये बताना, जताना, दिखाना, समझाना चाहते हैं कि देखो भाजपा वो पार्टी है जो एक दलित नेता, आदिवासी नेता का कभी भला नहीं कर रही। और कहीं ना कहीं ये एक परसेप्शन भी जा रहा है कि दलितों का भला किसने किया, जाटों का भला किसने किया, सोशल मैनेजमेंट किसने किया, कांग्रेस ने किया, भाजपा ने नहीं किया। और वो इमेज धीरे-धीरे बड़ी होती जा रही है। अब किरोड़ी लाल मीणा समेत केंद्र आलाकमान से लेकर राजस्थान के तमाम सारे बड़े नेताओं को ये समझना पड़ेगा कि भाजपा जिसमें पहले से ही पीछे थी वो था पिछड़ों, दलितों, अल्पसंख्यकों का वोट बैंक, उसमें किरोड़ी लाल मीणा जैसे तैसे थोड़ा आगे लेकर आए, लेकिन अब वो इतनी ज्यादा पीछे जाने की तैयारी कर रही है कि अगर जल्द ही कुछ नहीं किया गया तो ये किरोड़ी लाल मीणा के लिए तो घातक होगा ही, लेकिन एज अ होल भाजपा के लिए इतना घातक होगा कि पूरी तरह से जो पिछड़ा वर्ग, दलित वर्ग, आदिवासी वर्ग है, वो अपना ट्रस्ट, अपना विश्वास, अपना जो पूरा की पूरी आशा है वो खो देंगे भाजपा में से।
जी। जी।
ये बहुत जरूरी है अब किरोड़ी लाल मीणा और भाजपा के लिए करना, क्योंकि ठीक है भाजपा इकलौती ऐसी पार्टी है जिसने राष्ट्रपति को दलित आदिवासी समुदाय से कई बार राष्ट्रपति बनाए और आ, ये कहीं ना कहीं आ, बहुत अच्छी बात है।
जी।
उसके अलावा जब बड़े पुरस्कारों की बात आई, चाहे वो भारत रत्न हो, चाहे वो और पुरस्कार हो, उसमें भी उन्होंने आखिरी पंक्ति में जो लोग बैठे हैं उनका ध्यान रखा। पर जब सत्ता की बात आती है, वो अगर भूल जाते हैं आ, सोशल इंजीनियरिंग को, तो फिर कहीं ना कहीं कांग्रेस उसमें लीप ले लेगी। आप देखिए पिछले काफी दिनों में राजनीति भी ऐसी हुई है, चाहे बजट के बाद बांटा गया हलवा हो, उसमें भी यही कहा गया कि कोई दलित ऑफिसर नहीं है, कोई आ, पिछड़ा ऑफिसर नहीं है।
हम्म।
हर बात पर उस लेवल पे राजनीति हो रही है और बीजेपी के पास कोई काउंटर नहीं है। उल्टा वो ऐसे मुद्दों को बढ़ाते जा रहे हैं और ऐसे दौसा समेत पूरे ईस्टर्न राजस्थान में ईआरसीपी लाने के बाद भी, ईआरसीपी की कहीं ना कहीं मंजूरी करवाने के बाद भी भाजपा को बहुत बड़ा सेटबैक लग सकता है अगर वो इन मुद्दों पर बहुत ही पॉजिटिवली रिएक्ट नहीं करती तो।
लग सकता है नहीं, लग चुका है, लोकसभा में भी लग चुका है। प्लस आप देखिए कि आरक्षण जैसा मुद्दा जो इतना सेंसिटिव है, हमारे पूरे राजस्थान की ही नहीं पूरे भारत बंद की बात चल रही है। आरक्षण उस कदर लोगों को प्रभावित करता है, लोग बात छेड़छाड़ करने ही नहीं देना चाहते इससे।
समझने वाली बात ये होगी कि अभी दलित पिछड़ा आरक्षण से लेकर गुर्जर आरक्षण तक तमाम सारे आरक्षण जो हैं वो बहुत ही सेंसिटिव मोड पे जा चुके हैं और तमाम सारी जातियां ऑलरेडी जो दुखी थी इस बात से कि उनका प्रतिनिधित्व बहुत अच्छा तरह से नहीं दे रही भाजपा, वो और दुखी हो रही है और भयावह स्थिति में पहुंच रही है और कहीं ना कहीं ये सरकार के लिए बहुत घातक कंडीशंस ले हो जाएगी।
जी। जी, घातक है। इसी के साथ-साथ आपको ये बता दें कि जिस तरीके का ये मुद्दा उबलता जा रहा है, लोगों के बीच में पहुंचता जा रहा है, लोग एक दूसरे से अपील कर रहे हैं कि आप एकजुट होइए, हमें इसका विरोध करना ही करना है। इसी के साथ-साथ जब इतना सब कुछ हो रहा है, तब आदिवासी दल के सबसे बुजुर्ग और बड़े नेता होने के नाते किरोड़ी लाल मीणा चुप हैं। ये चुप्पी भी लोगों को अब बर्दाश्त नहीं हो रही है और कहीं ना कहीं इस चुप्पी का खामियाजा बीजेपी को तो भुगतना होगा ही। लेकिन आप सोचिए कि जब भील प्रदेश की बात चल रही है, संसद में ये मुद्दा उठा रहे हैं राजकुमार रोत, उसी बीच सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आ जाना, तो तमाम तरह की ऐसी सिचुएशंस क्रिएट हो गई हैं कि सरकार के लिए अ, बहुत सारी मुसीबतें इन फ्यूचर भी खड़ी होने वाली हैं। और आप भी बताइएगा ज़रूर कि आपको क्या लगता है, हमारी ऑडियंस में बहुत से ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि आरक्षण के मुद्दे पर जल्द से जल्द फैसला हो, सुप्रीम कोर्ट ने जो भी फैसला लिया है वो वापस लिया जाए। आरक्षण के अग-, साथ अगर छेड़छाड़ होती है, फिर चाहे से वो गुर्जर हो या फिर आदिवासी हो, सभी एक ही लाइन बोलते हैं कि हमारे आरक्षण को अगर आपने छेड़ दिया तो हम आग लगा देंगे।
और समझने वाली बात यह है कि ये बात मोहर लगा देगी, मोहर लगा देगी उस बात पर जो लोकसभा की कैंपेनिंग के दौरान प्रधानमंत्री मोदी की एक स्पीच में से अफवाह तरीके से उड़ाया गया था और उसको कांग्रेस ने बहुत बुलाया।
हम्म।
तब तक तो बीजेपी कह रही थी कि ये अफवाह है, लेकिन अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो उस अफवाह पे मोहर लग जाती है और मोहर लगना, आप समझिए, ऐसे वक्त पर जब बीजेपी ऑलरेडी एक बहुत ही ऐसे बॉर्डर पे खड़ी है जहां इधर कुआं और उधर खाई है, ऐसे वक्त पर अगर वो मोहर लग जाती है तो बीजेपी के लिए बहुत घातक साबित हो सकता है और कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं विन विन सिचुएशन हो सकती है।
जी, तो ये तो थी इस मुद्दे पर हमारी राय। क्या है आपकी, जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। कैसा लगा आपको वीडियो बताना ना भूलेगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए संवाद भारत का, भारत के लिए। नमस्कार।
I will be the vibrant spokesperson bringing your message to life. Hello and welcome to my gig. I can be your first go-to spokesperson for all kind of promotional videos and I'm thrilled to be your voice. I can be your storyteller or your brand face that brings your message to life. With a background in acting and modeling, I can play different roles or take up any character that syncs with your requirement and bring authenticity to your video. From script writing to shooting in a natural background or on green screen, from premium edits to timely delivery, I am here to help you out in everything. My video characters can connect with your audience and instantly to convey your messages effectively.
And to leave a lasting impression. So do not wait anymore. Order now and reach out to me on Fiverr and feel free to ask anything before ordering. Thank you.